जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं या रिटायर होने वाले हैं सेना से और गवर्नमेंट जॉब के बारे में सोच रहे हैं तो ये साल 2023 आपके लिए ज़बरदस्त रहने वाला है। आपने पिछले दिनों न्यूज़पेपर या सोशल मीडिया के द्वारा सुना होगा कि लगभग 10 लाख पद खाली हैं ओनली सेंटर गवर्नमेंट में। यहाँ मैं स्टेट गवर्नमेंट वैकेंसीज की बात नहीं कर रहा हूँ, ओनली सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर 10 लाख पद खाली हैं जो कि भरे जाने हैं इस साल यानी कि 2023 में। दोस्तों 2023 में इतने बम्पर गवर्नमेंट जॉब्स के निकलने के दो मेन रीजन है। पहला कि काफ़ी डिपार्टमेंट हैं जिनमें काफ़ी समय से वैकेंसीज नहीं निकली हैं और उन्होंने अनाउंस किया है कि 2023 में वो रिक्रूटमेंट को कंडक्ट करेंगे। इसमें दो बड़े डिपार्टमेंट हैं, इंडियन पोस्ट और इंडियन रेलवे। दूसरा रीजन ये है कि नेक्स्ट ईयर इलेक्शंस होने वाले हैं यानी कि 2024 में, तो उससे पहले कोशिश यही रहेगी कि जितने भी खाली पोस्ट हैं जो गवर्नमेंट के उन सबको फिल किया जाए। वैसे तो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट में काफ़ी वैकेंसीज आएंगी जो कि एक्स सर्विसमैन के लिए हैं या जिनमें एक्स सर्विसमैन का कोटा होता है। इसमें सभी प्रकार के एक्स सर्विसमैन, चाहे वो टेंथ हो, ट्वेल्थ हो या ग्रेजुएट हो, सभी के लिए मौका है, सभी उसमें अप्लाई कर सकते हैं। पर यहाँ पर हम सिर्फ बात करेंगे उन ट्वेंटी जॉब्स के बारे में जो कि एक्स सर्विसमैन के लिए अवेलेबल हैं इस साल। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे उन डिपार्टमेंट्स के बारे में जिनमें जॉब अवेलेबल है, कौन कौन सी पोस्ट हैं जिनमें एक्स सर्विसमैन के लिए जॉब है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फॉर्म फिलअप कब कर सकते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट कि सैलरी क्या होगी। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं ताकि सारी जानकारी आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं एज लिमिट की। ये जितने भी वैकेंसीज निकल निकलने वाली हैं इनमें एक्स सर्विसमैन के लिए जो एज लिमिट वो क्या होगी। जितने भी जो जॉब निकलने वाले हैं उसमें एक एज दी हुई होती है। फॉर एग्जांपल जैसे 21 से 28 साल, तो एक्स सर्विसमैन को क्या करना है कि अपनी जो एक्चुअल एज है उसमें से उनको जो अपनी सर्विस जो भी उन्होंने सेना में की है उसको माइनस करना है, प्लस उसमें थ्री साल और माइनस करना है। उसके बाद उसको देखना है कि वो उस एज के अंदर फिट होता है या नहीं होता। मैक्सिमम ज़्यादातर एक्स सर्विसमैन उसमें फिट होते हैं, केवल वही एक्स सर्विसमैन जिनको कि काफ़ी टाइम हो गया रिटायरमेंट हुए, जिनको कि 10, 12, 14 साल हो गए रिटायर हुए, केवल उसी टाइप के कुछ एक एक्स सर्विसमैन उस क्राइटेरिया में फिट नहीं होते। अदरवाइज मैक्सिमम जो एक्स सर्विसमैन है वो इसमें फिट होते हैं। और 50 साल की जो एज लिमिट है एक्स सर्विसमैन के लिए मैक्सिमम जॉब्स के अंदर वही है, तो 50 साल तक मैक्सिमम जो एक्स सर्विसमैन है वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर फिर भी आपका इसमें कोई डाउट है तो मैंने एक वीडियो बना रखा है जिसमें कि एज लिमिट के बारे में अच्छे से समझा रखा है और साथ ही एक एक्सेल फाइल भी दे रखी है, तो उसमें आप अपनी एक्चुअल एज प्लस अपनी सर्विस डालेंगे तो आपकी जो एज है जॉब के लिए वो आपकी आ जाएगी। और इस प्रकार से आप सभी जॉब्स में अपनी एज देख सकते हैं कि क्या आप एलिजिबल हैं या नहीं है। दोस्तों, बात करते हैं जॉब नंबर वन की जो कि है इंडियन रेलवे से। इसमें लगभग डेढ़ लाख जॉब आएंगे। जैसा कि मैंने बताया कि एनटीपीसी का जो लास्ट जो वैकेंसी थी 2015-16 में निकली थी, उसके बाद एनटीपीसी की वैकेंसी इस साल निकलेगी, ये जून 2023 के बाद निकलने की संभावना है। और एनटीपीसी में जो एक्स सर्विसमैन के लिए जो पोस्ट है वो है junior clerk, account clerk, ticket clerk और ट्रेन क्लर्क। इसके अलावा टीटीई की वैकेंसी निकलेंगी, असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी निकलने वाली है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के अंदर कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी निकलने वाली हैं, जिनमें कि काफ़ी जॉब होंगे एक्स सर्विसमैन के लिए। और इसके बाद ग्रुप डी रेलवे की भी वैकेंसी निकलेंगी, जिनमें जो मेन पोस्ट है वो है cabin man, fitter, keyman, switchman. दोस्तों, इसमें सभी के लिए अपॉर्चुनिटीज़ हैं, चाहे एक्सर्विसमैन टेंथ पास हो, चाहे ट्वेल्थ पास हो, चाहे ग्रेजुएट हो, तो सभी के लिए उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के हिसाब से पोस्ट है, तो आप सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात करें सैलरी की, तो जब एक्चुअल नोटिफिकेशन आएगा तभी पता लगेगा कि किस पोस्ट की कितनी सैलरी है। अगर एवरेज लगाएँ सभी पोस्टों की टेंथ टू ग्रेजुएट, तो लगभग सैलरी तीस हज़ार से सत्तर हज़ार के बीच में होगी एवरेज सैलरी। दोस्तों, बात करते हैं जॉब नंबर टू की, जो है Indian post office various recruitment. लगभग नब्बे हज़ार वैकेंसीज निकलनी है। जैसे कि आप जानते हैं कि जो इंडियन पोस्ट के अंदर वैकेंसीज फिलअप की जाती हैं एसएससी सीएचएसएल के थ्रू भी, क्योंकि इसके उसके अंदर जो पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट की वैकेंसी होती है वो पोस्ट ऑफिस के अंदर ही जाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो अलग से बाकी का जो मैन पावर है पोस्ट ऑफिस का, उसके लिए जो वैकेंसी है वो कंडक्ट की जाएगी 2023 में, जिसमें कि मल्टीटास्किंग स्टाफ, एमटीएस, पोस्टमैन और मेल गार्ड, तो ये जो तीनों पोस्ट हैं इनको भरा जाएगा। फरवरी 2023 में जो उनके जो ऑनलाइन फॉर्म निकलने की संभावना है, टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएट सभी के लिए इसमें जॉब है, तो अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी बात करें एवरेज सैलरी की, तो लगभग बीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच इसमें एवरेज सैलरी होगी। दोस्तों, बात करते हैं जॉब नंबर थ्री की, तो ये है IBPS combined written exam office assistant. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि बैंकों में क्लर्क का एग्जाम होता है, जो आईबीपीएस है एसबीआई के अलावा जो बाकी के बचे हुए जितने 11 सरकारी बैंक हैं उनमें एक साथ ये एग्जाम कंडक्ट होता आईबीपीएस करवाता है। ये इसकी जो फॉर्म है वो जून 2023 में निकलेंगे। इसके लिए जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएट होनी चाहिए। जो भी एक्स सर्विसमैन ग्रेजुएट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात करें बैंकों की, तो बैंकों में आपको पता है एक्स सर्विसमैन का पे फिक्सेशन होता है, और अगर एक्स सर्विसमैन की सैलरी फौज के अंदर, सेना के अंदर फोर्टी थाउजेंड या उससे अबव है, तो ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि जो उसका जो फिटमेंट होगा वो जो क्लर्क की हाईएस्ट है बैंकों के अंदर सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये बेसिक, वहाँ पर उसका फिटमेंट होगा, क्योंकि उसमें जो एडिशनल दो जो इंक्रीमेंट है वो ग्रेजुएशन के भी लगते हैं। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं आरबीआई ऑफिस अटेंडेंट की। तो आरबीआई में दो टाइप की वैकेंसी निकल, निकलती हैं, एक तो आरबीआई ऑफिस अटेंडेंट और एक आरबीआई ऑफिस असिस्टेंट। तो ये जो अटेंडेंट की जो पोस्ट है ये ग्रुप डी की पोस्ट है। इसमें जितने भी टेंथ पास कैंडिडेट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऑनलाइन फॉर्म अप्रैल 2023 में स्टार्ट होंगे और इसकी जो बेसिक पे है वो दस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये होगी और ग्रोस सैलरी आप लगा लो तीस हज़ार से लेकर के लगभग चालीस हज़ार के बीच होगी। दोस्तों, देखा जाए तो आरबीआई का जो जॉब है काफ़ी बढ़िया जॉब है। जैसे कि आप जानते हैं कि आरबीआई एक कंट्रोलिंग अथॉरिटी है बाकी के सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट बैंकों के ऊपर, तो इसमें पब्लिक डीलिंग नहीं होती है और जो जॉब है वो भी काफ़ी बढ़िया रहता है। तो चाहे वो ऑफिस अटेंडेंट हो, चाहे वो असिस्टेंट हो, या अगर ऑफिसर ग्रेड में भी जा रहे हैं, तो सभी पोस्टों में जो आरबीआई का जॉब है काफ़ी बढ़िया माना जाता है। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं एसएससी सीएचएसएल की। तो अगर पूछा जाए कि ट्वेल्थ पास के लिए सबसे बेस्ट जॉब गवर्नमेंट जॉब कौन सा है, तो वो एसएससी सीएचएसएल ही है। दोस्तों, इसमें 9 मई 2023 से इसके फॉर्म फिलअप होना शुरू होंगे जो भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो पोस्ट है वो जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट यानी कि एलडीसी उसकी पोस्ट है। इसके अलावा postal assistant, sorting assistant, computer oblique data entry operator, ये सारी पोस्ट हैं। इसकी जो मैक्सिमम पोस्ट है वो पे लेवल फोर में आती हैं। पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ सैलरी है। काफ़ी बढ़िया ज़बरदस्त जॉब है। जो भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं ईएसआईसी की, एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। तो ये भी एक डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट का। पिछले साल भी इसकी वैकेंसी निकली थी, इस साल भी इसकी वैकेंसी निकलेंगी। 24 फरवरी 2023 से फॉर्म शुरू होंगे। जो भी टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएट हैं, हर टाइप के जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाले लोग हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ पास के लिए जो पोस्ट है एक्स सर्विसमैन के लिए एमटीएस की पोस्ट है। ट्वेल्थ पास जिसने स्टेनोग्राफी सीख रखी है वो स्टेनो में अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं वो ईएसआईसी यूडीसी का फॉर्म भर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया जॉब है। सैलरी तीस हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार प्लस अलाउंसेज। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं सीएपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट की। तो ये भी काफ़ी पॉपुलर पोस्ट है एक्स सर्विसमैन के लिए। जैसा कि आप जानते हैं असिस्टेंट कमांडेंट का पोस्ट काफ़ी बड़ा पोस्ट है। इसमें दस परसेंट जो वैकेंसी है वो रिजर्व है एक्स सर्विसमैन के लिए। इसके जो फॉर्म है छब्बीस अप्रैल 2023 से स्टार्ट होंगे, तो आप तैयारी कर सकते हैं अभी से। ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है, जो भी ग्रेजुएट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी ज़बरदस्त है, ग्रॉस सैलरी एक लाख से ऊपर है। पे लेवल टेन में आती है, बेसिक पे छप्पन हज़ार एक सौ से बेसिक स्टार्ट होती है। जैसे कि आप नाम से ही आपको लग रहा है कि काफ़ी बढ़िया जो असिस्टेंट कमांडेंट की वो पोस्ट होती है। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं बैंक गार्ड की। तो काफ़ी आप लोगों ने देखा होगा पिछले दिनों में काफ़ी वैकेंसीज निकली हैं और काफ़ी वैकेंसी अभी चल रही हैं। एसबीआई बैंक गार्ड की वैकेंसी काफ़ी कंडक्ट हुई थी, एग्जाम वगैरह लगे थे और अभी उनका रिजल्ट आना बाकी है। तो एसबीआई जो गार्ड बैंक गार्ड है, बाकी के जितने भी बैंक गार्ड हैं उनका रिजल्ट जून से पहले पहले आने की संभावना है, क्योंकि ज़्यादातर बैंकों में जून का जो टाइम होता है वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग का टाइम होता है, तो उससे पहले जितने भी रिजल्ट हैं वो निकाले जाते हैं ताकि किसी बंदे को रिलीव किया जा सके किसी दूसरी जगह से, नए जो भी रिक्रूटमेंट है उसको उसकी जगह भेजा जा सके। तो जून जुलाई से पहले इसका रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है और जो अगले बाकी बैंकों में जो गार्ड की भर्ती है वो जून जुलाई से शुरू हो जाएगी। इसमें काफ़ी जो बैंक हैं वो सैनिक बोर्ड के थ्रू उनको नोटिफिकेशन भेजते हैं और कई रोजगार समाचार या अन्य माध्यमों से बैंक की भर्ती ऑर्गेनाइज करते हैं। तो आप चैनल के साथ बने रहें, जो भी बैंक गार्ड की वैकेंसी होगी वो इस चैनल पर आपको जरूर देखने को मिलेगी। तो तैयारी करते रहें। जो भी टेंथ पास कैंडिडेट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो इसकी ग्रोस सैलरी होती है लगभग फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड होती है। दोस्तों बात करें एसएससी एमटीएस हवलदार की, तो ये भी एक पोस्ट है टेंथ पास कैंडिडेट के लिए जो बहुत ही बढ़िया पोस्ट है, गवर्नमेंट जॉब है। इसकी वैकेंसी अभी फिलहाल निकली हुई है, सत्रह जनवरी 2023 से फरवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। और जो इसकी नेक्स्ट वैकेंसी है 2023 की जो वैकेंसी है वो 14 जुलाई 2023 से उसके फॉर्म भरे जाएंगे। इसमें जो पोस्ट है वो एमटीएस है, मल्टीटास्किंग स्टाफ प्लस हवलदार है। इसका जो पे लेवल वन में आता है अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ, तो टेंथ पास कैंडिडेट के लिए काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है।
वैकेंसी नंबर टेन की बात करें तो एसएससी वेरियस पोस्ट के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है तो इस साल जो एग्ज़ाम जो कंडक्ट कराएगा वो फ़ेज़ 11 के होंगे। इसमें भी जो भी कैंडिडेट टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएट हैं, सभी के लिए इसमें मौका है। इसके फॉर्म 24 फरवरी 2023 से स्टार्ट होंगे। टेंथ पास कैंडिडेट हैं, उनके लिए जो पोस्ट है वो है technical operator, MTS, field attendant, fitter. जो ट्वेल्थ पास कैंडिडेट हैं उनके लिए पोस्ट है nursing officer, pharmacist, lab attendant. और जो भी ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं उनके लिए पोस्ट है अकाउंटेंट, जूनियर एग्जीक्यूटिव और एग्जीक्यूटिव। दोस्तों सैलरी की बात करें तो अलग अलग ग्रेड के हिसाब से सैलरी है। ऑन एंड एवरेज लगाया जाए तो तीस हज़ार से सत्तर हज़ार के बीच इसमें सैलरी पड़ती है। काफ़ी बढ़िया जॉब है ये भी। दोस्तों बात करें एसएससी सीएपीएफ सब इंस्पेक्टर की, तो ये भी काफ़ी जो लोग फोर्स के में जाने के लिए इच्छुक हैं उनके लिए काफ़ी बढ़िया जॉब है। 20 जुलाई 2023 से फॉर्म भरे जाएँगे। जो भी लोग ग्रेजुएट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पे लेवल इसका सिक्स में रहेगा, पैंतीस हज़ार चार सौ से एक बारह चार सौ। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की बात करें तो ये भी काफ़ी पॉपुलर पोस्ट है एक्स सर्विसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। मार्च अप्रैल 2023 से इसके फॉर्म भरे जाएँगे। जो भी लोग ट्वेल्थ पास हैं वो सभी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक पे इनकी इक्कीस हज़ार सात सौ रहती है और ग्रोस सैलरी लगभग चालीस हज़ार के आसपास इनको आती है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया पोस्ट है, अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहें तो तैयारी शुरू कर सकते हैं। बात करें वैकेंसी नंबर तेरह की, एसएससी सीजीएल। दोस्तों ये एक वैकेंसी है जो कि जितने भी ग्रेजुएट एक्स सर्विसमैन हैं उनमें सबसे पॉपुलर वैकेंसी इसको हम बोल सकते हैं। इसमें जो पोस्ट होती है वो इनकम टैक्स असिस्टेंट और इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की पोस्ट होती है। फॉर्म इसके एक अप्रैल 2023 से भरे जाएँगे। काफ़ी टाइम है तैयारी करने का। जो लोग भी ग्रेजुएट हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो इसकी पोस्ट हैं उनमें जो पोस्ट है पे लेवल फोर और पे लेवल फाइव में आती हैं, तो जैसे कि आप जानते हैं पे लेवल फोर पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ और पे लेवल फाइव उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ। तो ये भी काफ़ी बढ़िया जॉब है। उसके बाद वैकेंसी नंबर 14 एसएससी स्टेनो। जिन लोगों ने भी स्टेनोग्राफी सीख रखी है वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि स्टेनोग्राफर की जॉब निकलती है, डिपार्टमेंट काफ़ी डिपार्टमेंट हैं जिनमें स्टेनोग्राफर की जॉब निकलती है। इसी प्रकार से एसएससी भी ऑर्गेनाइज कराता है स्टेनोग्राफर का रिक्रूटमेंट। तो 2 अगस्त 2023 से फॉर्म भरे जाएँगे। जो भी ट्वेल्थ पास हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों स्टेनोग्राफर के जॉब के लिए ट्वेल्थ पास ही रिक्वायर्ड है। ज़्यादातर जो डिपार्टमेंट है उनमें ट्वेल्थ पास ही मांगा जाता है। ग्रोस सैलरी पचास हज़ार से साठ हज़ार है, काफ़ी बढ़िया सैलरी है। और जिन लोगों को लगता है कि स्टेनोग्राफी उन्होंने सीखी नहीं है तो उनके पास भी काफ़ी टाइम है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है स्टेनोग्राफी सीखने में। तीन से चार महीने में आप एक अच्छे स्टेनोग्राफर बन सकते हैं। दोस्तों इसके बाद बात करें जॉब नंबर फिफ्टीन की, तो head constable ministerial Delhi police, तो ये भी काफ़ी बढ़िया जॉब है। इसके जो फॉर्म है पच्चीस जनवरी 2023 से स्टार्ट होंगे और ट्वेल्थ पास इसमें रिक्वायरमेंट है। जो भी लोग ट्वेल्थ पास हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों बात करें सैलरी की तो लगभग फोर्टी थाउजेंड के आसपास आपको सैलरी मिलेगी। काफ़ी बढ़िया पोस्ट है, जो लोग भी ट्वेल्थ पास हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों बात करें जॉब नंबर 16 की तो आरबीआई ऑफिस असिस्टेंट की। अभी पीछे हमने देखा था आरबीआई ऑफिस अटेंडेंट, ये आरबीआई ऑफिस असिस्टेंट जो कि क्लर्क का पोस्ट है। मई जून 2023 में इसके फॉर्म शुरू होंगे। जो भी एक्सर्विसमैन ग्रेजुएट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया बेसिक पे हाईएस्ट सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस होती है क्लर्क की बैंक है। उसके अलावा बाकी अलाउंसेज भी मिलते हैं तो आप gross salary ninety thousand to one lakh के बीच में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी सेना के अंदर जो बेसिक है वो फोर्टी थाउजेंड और फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है तो। दोस्तों इसके बाद बात करें यूपी पुलिस कांस्टेबल की तो ये भी काफ़ी दिनों से वैकेंसी है जो कि रुकी हुई है। तो यूपी जो पुलिस कांस्टेबल का जॉब है वो भी इस साल निकलने की पूरी पूरी संभावना है। ऑल इंडिया ये जॉब है, जनवरी फरवरी 2023 में इसके फॉर्म भरे जाएंगे। जो भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात करें तो थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड इसकी सैलरी होगी। इसी के साथ दिल्ली यूपी पुलिस एसआई का भी जॉब है, वो भी काफ़ी दिनों से पेंडिंग है, तो जून जुलाई 2023 में इसके फॉर्म निकल सकते हैं। जो भी ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है, ऑल इंडिया की वैकेंसी है, सैलरी चौबीस हज़ार से अस्सी हज़ार होती है, प्लस बाकी अलाउंसेस भी शामिल हैं। दोस्तों बात करें वैकेंसी नंबर 19 की तो एसबीआई जूनियर एसोसिएट यानी कि एसबीआई क्लर्क की वैकेंसी निकलेंगी। मई जून 2023 में इसके फॉर्म भरे जाएंगे। जो भी एक्सर्विसमैन ग्रेजुएट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक पे वो ही हाईएस्ट है, फिटमेंट होता है एसबीआई में, आईबीपीएस में, आरआरबी में। इसके बाद दोस्तों जैसे मैंने बात की vacancy number 20 IBPS RRB office assistant, जितने भी ग्रामीण बैंक हैं, हर स्टेट के अंदर ग्रामीण बैंक होते हैं, उनमें क्लर्क की पोस्ट निकलती है। सेम वही आईबीपीएस और एसबीआई में जो फैसिलिटी मिलती है क्लर्क को, सेम फैसिलिटी आरआरबी में भी मिलती है। और इनका जो पे एंड अलाउंसेस है सेम रहता है। कुछ एक बैंक टू बैंक थोड़ा डिफर करता है, अदरवाइज इनका जो बाकी का जो पे एंड अलाउंसेस है सब सेम रहता है। मई जून 2023 में इसके फॉर्म निकलने शुरू होंगे। जो भी लोग ग्रेजुएट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पे फिटमेंट होता है, अगर आप हाईएस्ट पे जाते हैं तो सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस से आपका जो बेसिक पे है वो शुरू होगा। तो दोस्तों ये थी वैकेंसी। इसके अलावा भी काफ़ी वैकेंसी हैं जिनको हम आने वाले टाइम में कवर करते रहेंगे, जैसे जैसे वैकेंसी निकलती रहेंगी। इन सबको एक साथ बताने का मकसद ये था कि आप किसी भी वैकेंसी को टारगेट करते हैं तो उसमें आपको एक अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा प्रिपेयर करने के लिए। तो इस साल जो भी लोग सेना से रिटायर हो चुके हैं या हो रहे हैं, 2023 उनके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट साल है। बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब निकलने वाले हैं, अच्छे जो गवर्नमेंट जॉब निकल रहे हैं। जो भी लोग टेंथ हैं, ट्वेल्थ हैं, ग्रेजुएट हैं, सभी के लिए मौके हैं। आप बने रहें चैनल के साथ। मैं आगे आने वाले वीडियोस के अंदर वन बाय वन सभी को कवर करेंगे कि किस प्रकार के जो जॉब हैं वो आपको किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है, किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है ताकि आप उस जॉब को क्रैक कर पाएँ। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।